Hey guys, welcome to Excel tutorial channel. और आज इस एपिसोड नंबर 22 में हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ ज्वाइन, Overview लेंगे टाइप्स ऑफ ज्वाइन का इन power query. ये जॉइंस होते क्या हैं? ये, ये एक तरह के मर्ज की क्लासिफिकेशन होती है। अगर आप हम कोई डाटा को मर्ज करते हैं, मर्ज पॉपअप के बॉटम में देखोगे तो टाइप्स ऑफ ज्वाइन लिखा होता है कि left outer join, right outer join, right anti join, ये डिफरेंट टाइप के जॉइंस होते हैं। बोलने में काफ़ी आपको कन्फ्यूजन आ रही होगी, आई आई कैन अंडरस्टैंड, बट जैसे जैसे मैं इस Overview वीडियो में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा, जो कि मैंने एक और मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ, बट मुझे एक आ, मेरे फ्रेंड ने एक वीडियो दी इसके बारे में, तो मैंने उसी से इंस्पायर्ड होकर ये मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो समझिए, तो ये मेरे पास जैसे कि यहाँ पे क्लास फर्स्ट की जो लिस्ट है, ठीक है, यहाँ पे मेरे पास क्लास फर्स्ट के कुछ नाम हैं आपके सामने, राइट। वैसे ही मेरे पास विनर्स के नाम है, राइट। तो आप इन दोनों में देख रहे होगे, अगर आपको कोई भी दो डाटा को, कोई दो रेंज को आपको एक तरह से मर्ज करना है, ओनली सम वैल्यूज़, लाइक मेरे पास यहाँ पे है क्लास फर्स्ट के डाटास हैं, यहाँ पर रमेश, राजू, रितेश एटसेट्रा और विनर्स लिस्ट है। ये दो कम्प्लीटली अलग अलग चीज़ें हैं, बट इसमें कुछ सिमिलैरिटी अगर आपने देखी हो, गोविंद गोविंद यहाँ पर मैच कर रहा है, लाइक रमेश यहाँ पे रमेश मैच कर रहा है दोनों में से, क्योंकि क्लास फर्स्ट की जो विनर है एक रमेश है जो कि विनर लिस्ट में आया नाम, वैसे ही रितेश रितेश से मैच कर रहा है और गोविंद गोविंद से मैच कर रहा है। इससे हमें पता क्या लग रहा है, इससे हमें पता लग रहा है कि जो क्लास फर्स्ट और विनर्स में जो क्लास फर्स्ट के जो विनर्स हैं वो हमें एक तरह से यहाँ पे पता लग रहे हैं, ठीक है। ये अगर ये तो चलो मैंने कुछ आपको यहाँ पर डाटा के चक्कर में बताया है, अगर आपके पास यहाँ पर काफ़ी थाउजेंड्स में डाटा है, लाइक क्लास फर्स्ट के मेरे पास पचास बच्चे हैं and you have winner list, winner list है आपके पास और क्लासेस वाइज आपके पास बच्चे हैं, आपको क्लासेस वाइज विनर लिस्ट निकालनी हो तो वो कैसे होगा, तो वो मर्ज से हो जाता है, बट उसके भी काफ़ी क्लासिफिकेशंस होती हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लाइक अगर हम इस चीज़ को हम वेन डायग्राम के माध्यम से देखें तो ऐसे बनता है। तो इसमें क्या है कि हमारे पास क्लास फर्स्ट है, ठीक है, विनर्स लिस्ट है, तो यहाँ पे मेरे पास क्लास फर्स्ट के जो नाम आए हुए हैं, ठीक है, Ramesh, Raju, Ritesh etcetera like this, right. तो और यहाँ पे मेरे पास विनर्स लिस्ट है, ठीक है। अगर मैं क्लास फर्स्ट विनर्स के अगर नाम मैं देखूँ तो वो क्या होंगे, रितेश, गोविंद एंड रमेश। तो इस वेन डायग्राम में मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो क्लास फर्स्ट है और विनर है उसके क्लास फर्स्ट के विनर्स की लिस्ट यहाँ पर आ जाती है। इसी बेस पे ही हमारे जो जॉइंस हैं वर्क करते हैं। कैसे वर्क करते हैं कि अगर हम मैं एक इनर जॉइन पे जाऊँ तो इनर जॉइन कैसे वर्क करता है, वो क्या करता है कि जो दोनों की क्लासिफिकेशन जो इकट्ठी हैं, जो सिलेक्टेड हैं, ठीक है, जो ये एक सर्कल हो गया, ये एक सर्कल हो गया, जो इनर ज्वाइन होगा, दोनों का जो इंक्लूडेड डाटा होगा वो इनर ज्वाइन बन जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास यहाँ पे क्लास फर्स्ट थी, हमारे पास विनर्स हैं यहाँ पर, राइट, इसमें जो क्लास फर्स्ट विनर्स हैं वो इनर ज्वाइन बन जाएगा। मतलब कि एक डाटा और दूसरे डाटा में जो सिमिलर वैल्यूज़ हैं वो हमारे पास रितेश, गोविंद और रमेश, ये बन जाएगा हमारा इनर ज्वाइन, राइट। इस दोनों में क्या होगा कि यानी ये जो हमारे पास क्लास फर्स्ट है ये लेफ्ट साइड को हम मान के चलते हैं या विनर्स को हम राइट साइड के मानने चलेंगे, ठीक है। अब आगे मैं आपको इन सब चीज़ों की एक एग्जांपल दूंगा छोटी सी, और इसको हम डिटेल में भी क्लियर करेंगे कॉन्सेप्ट को। तो इसके बाद अगर हम जाएं, वैसे लेफ्ट आउटर ज्वाइन में क्या होता है कि जो इंक्लूडेड लिस्ट, जो सिमिलर और जो लेफ्ट में जो डाटा है सारा वो इंक्लूडेड रहेगा। लाइक मेरे पास जो रमेश ये तो लेफ्ट डाटा, ठीक है, इसको हम लेफ्ट मान के चल रहे हैं, इसको हम राइट मान के चल रहे हैं। एक तो जो मेरे पास पहला डाटा था जिसको हमने लेफ्ट माना वो था क्लास फर्स्ट, तो उसको फिर हमने इंक्लूड कर लिया और क्लास फर्स्ट के विनर्स को इंक्लूड कर लेंगे। ये होता है left outer data. Left outer क्या होगा, अगर हम लेफ्ट इनर देखें तो ये सिर्फ इधर होगा, ठीक है, आउटर होगा जो इंक्लूडेड भी होगा, तो इन दोनों में यही फ़र्क है। वैसे मैं लेफ्ट एंटाई ज्वाइन देखूं, इसमें क्या होगा, एंटाई, ठीक है, पहले तो आउटर हमने क्लियर इस पे इंक्लूड कर लिया, अब सिर्फ एंटाई, जो कि ये भी कह सकते हैं कि जो कि राइट में इंक्लूडेड नहीं है नाम उनके बेसिस पे, ठीक है, जो कि जो हमारे जो सिमिलर डाटास हैं वो एक्सक्लूड हो जाएंगे और जो लेफ्ट एंटाई, जो लेफ्ट हमारे पास वैल्यूज़ है वो वैसे की वैसी आ जाएगी। वैसे अगर हम आगे जाएं राइट आउटर ज्वाइन, तो राइट आउटर ज्वाइन में क्या हो रहा है कि जो विनर्स थे हमारे जो राइट साइड पे हैं वो भी इंक्लूडेड होंगे, इंक्लूडिंग जो सिमिलर पार्ट है हमारे पास जो कि क्लास फर्स्ट विनर्स हैं। वैसे ही राइट एंटाई ज्वाइन क्या होगा, जो राइट साइड हमने कॉलम को ली हुई है, जो डाटा राइट में हमने लिया हुआ है वही सिर्फ यहाँ पे आपके पास लिस्ट हो जाएगा। अब होता है full outer join. Full outer join का क्या मतलब होता है, जितनी भी आपकी वैल्यूज़ है including your winners, including your winners है, आपकी पूरी लिस्ट बन जाती है। फुल आउटर ज्वाइन जितना भी आपके पास लेफ्ट में डाटा है, राइट में डाटा है, वो सारा इसमें इंक्लूड हो जाता है। अब आपको मैं बता दूं कि राइट होता क्या और लेफ्ट क्या होता है। राइट लेफ्ट ये होता है जो हमारे जो पहले जो हमने एज्यूम किया था, ये जो रेंज होगा हमारा क्लास फर्स्ट का वो लेफ्ट होगा, वैसे ये राइट होगा। तो अब हम इसमें एक तरह से हम प्रैक्टिकल एग्जांपल, इसी एग्जांपल को लेके प्रैक्टिकली हम excel में करते हैं ताकि आपको और क्लियर हो जाए। अब हम आते हैं कि एक्चुअल वर्क डाटा में, जैसे कि वर्कशीट आपके पास सामने है ही है, सेम जो हमने एक डायग्राम के बेसिस में आपको समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पे बस क्लास फर्स्ट है एंड विनर्स लिस्ट है। अगर आपको क्लास फर्स्ट विनर्स निकालने हैं विद द हेल्प ऑफ, या तो आप मैचिंग कर सकते हैं, राइट। अगर नहीं करना चाहते, अगर सिंपल power query से करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, जैसे कि हमने पहले भी देखा हुआ कि जब अपेंड वाली वीडियोस में आपने देखा हुआ है कि कैसे हम दो चीज़ों को अपेंड करते हैं, उससे पहले हम क्या क्रिएट करते हैं, क्वेरीज।
अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या है कि फर्स्ट क्लास है मेरे पास और विनर्स हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस रेंज को सेलेक्ट करके इसकी पहले क्वेरीज क्रिएट करेंगे, कनेक्शंस क्रिएट करेंगे। तो कनेक्शंस क्रिएट करने के लिए क्या होता है, फ्रॉम टेबल रेंज पे जाएंगे। तो टेबल रेंज पे जाके यहाँ पे मैं एक कनेक्शन क्रिएट कर देता हूँ क्लास फर्स्ट, ताकि ये डिस्टिंग्विश्ड हो जाए और ईजिली मुझे रेंज सेलेक्ट करने में मदद मिले जब हम मर्ज करेंगे। Click close and load to पे जाएंगे और सिर्फ हमें नेक्स्ट वर्कशीट नहीं क्रिएट करनी है, कोई टेबल नहीं क्रिएट करनी, सिर्फ ओनली क्रिएट कनेक्शंस। और क्रिएट क्रिएट कनेक्शंस करेंगे तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा। सिमिलरली हम यहाँ पे भी वैसे ही करेंगे। यहाँ पे मैं विनर्स लिख देता हूँ, close and load to, only create connections and here we go. अब हमने क्या करना है, एक एग्जांपल के तौर पे इस वीडियो में हम क्या करेंगे, जो क्लास फर्स्ट विनर्स है, राइट, क्लास फर्स्ट हमारे पास डाटा पड़ा है, हमारे पास विनर्स का डाटा पड़ा है, हमने सिर्फ क्लास फर्स्ट विनर्स का लेना है और जितने भी जॉइंट्स वगैरह होंगे वो भी हम डिटेल में उसको कवर करेंगे विद एडवांस एग्जांपल्स। तो अगर ये मेरे पास दोनों चीज़ें, अब हम हमने इसके बाद क्या करना है, हमने इसके बाद जाएंगे कंबाइन करना है दोनों के डाटा को, जो कि जो सिमिलर जो मैचिंग रोज होंगी उसी को ही सिर्फ कंबाइन करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, गेट डाटा में जाएंगे, गेट डाटा में कंबाइन क्वेरी जहाँ पे हम अपेंड करते थे, राइट। तो अब हम मर्ज पे क्लिक कर देंगे। मर्ज पे क्लिक करने के बाद जैसे कि मैंने पहले बोला था, जो पहले जो हम कलेक्ट सेलेक्ट करेंगे वो होगा लेफ्ट साइड, ठीक है। तो हम लेफ्ट साइड क्लास फर्स्ट को ले रहे हैं और राइट साइड क्या होगा, विनर्स, जो कि हमारे पास जैसे हमारे पास डाटा अवेलेबल है। अब इन दोनों को हम सेलेक्ट कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखिए लेफ्ट आउटर है, लेफ्ट आउटर में क्या होगा कि जो क्लास फर्स्ट और जो मैचिंग रोज होंगी वो सारा कुछ लिस्ट हो जाएगा। वो हमें नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए, सिर्फ इनर ओनली मैचिंग रोज। आपको ब्रैकेट्स में भी ये एक तरह से आपको डिस्क्राइब कर देता है। अगर हम ओके करें तो ये देखिए हमारे पास जो मैचिंग जो थी तीनों चीज़ें, रितेश, गोविंद एंड रमेश, वो यहाँ पर लिस्ट हो जाते हैं। एंड you can easily यहाँ पर आप देखते हो विनर, तो ये लीजिए आप क्लास फर्स्ट विनर यहाँ पे एक नया हुआ और वैसे आप सेव एंड लोड टू करके एक अपनी अलग कॉलम भी बना सकते हैं। होप आपको समझ आया हो कैसे हम एक रियल वर्कशीट में इसको जॉइंस को कैसे काम करते हैं। इसके बाद हम एक एक जॉइंस को हम डिटेल में कवर करेंगे, कैसे हम उसकी मदद से काफ़ी जो डाटा जो है एनालाइज हमेशा अच्छे से कर सकते हैं। और आपको अगर कोई काफ़ी चीज़ें ज्वाइन करनी होती है एग्जिस्टिंग डाटास को लेकर, दो दो रेंज या दो डाटा को लेकर, दो वर्कशीट को लेकर, तो ये जो मर्ज है और जॉइंस है वो काफ़ी काम आते हैं। देखते रहिए इस चैनल को और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में हम काफ़ी कुछ जॉइंस के बारे में कवर करेंगे एक एक ऑप्शंस को लेकर, जो कि आपकी डेली excel लाइफ में काफ़ी काम आने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आपने कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट कर दीजिएगा। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी को यूज़फुल रहेगी तो उसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।